Hello everyone, welcome to SK TUTORIAL. आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं DFCCIL CBT 2 examinations के लिए, खास तौर पे एग्जीक्यूटिव Information Technology वाले स्टूडेंट के लिए। ये Demo Class है, इसमें आप लोग देखेंगे कि किस तरह से आप लोग हमारे पेड बैच में पढ़ने वाले हैं, स्पेशली एग्जीक्यूटिव Information Technology के पोस्ट के लिए। क्या-क्या चीज़ों को मैं पढ़ाने वाला हूं, आपको वीडियोस में पेड कोर्सेस में क्या-क्या चीज़ें मिलने वाला है, इन सभी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ हम लोग आज की इस क्लास में एक टॉपिक का एक छोटा सा झलक भी देखेंगे, उसमें समझेंगे किस तरह से हम लोग बेसिकली किसी भी टॉपिक को पढ़ेंगे DFCCIL CBT 2 examinations के लिए। तो अगर आप लोग अभी तक SK TUTORIAL channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर वीडियोस की नोटिफिकेशंस को पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कि टोटल जो है हम लोगों का Information Technology में कि <clears throat> सिलेबस क्या-क्या है। तो ऑफिशियल सिलेबस तो मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था। ये जो मैंने सिलेबस लिखा है आज इस वीडियो में जो मैं दिखाने वाला हूं ये है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आधार पर ये सभी टॉपिक्स मैं पढ़ाने वाला हूं, जो कि बहुत ज़्यादा टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक सब हैं, जिसको हम लोग कह सकते हैं हॉट टॉपिक सब हैं। यहाँ से प्रश्न जनरली पूछे गए हैं एग्जामिनेशंस में, तो इस वजह से ये सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। दरअसल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को भी खोजना, खास करके DFCCIL examinations के Information Technology वाला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी जल्दी नहीं मिलते हैं। तो इन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए बहुत मशक्कत के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को खोज करके मैंने देखा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी देखा और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को भी देखा। सभी चीज़ों को मैंने बहुत अच्छे से टटोल डाला, खंगाल डाला, राइट। तो आप लोगों के प्रिपरेशंस में अब सहूलियत आने वाला है, क्योंकि आप लोगों का मेहनत बहुत ज़्यादा लगता खुद से अगर प्रश्न को खोजते, क्वेश्चन पेपर को खोजते तो, तो सभी मेहनत को मैंने कर लिया है। अब आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, हमारे SK TUTORIAL के पेड बैच में अगर इनरोल होना चाहते हैं इनरोल हो जाइए और इत्मीनान से वीडियो लेक्चर्स को देखिए। पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे ही, और अगर आप चाहते हैं फिर भी short hand notes, short cut notes pen और पेपर पे बनाने के लिए तो आप बना सकते हैं और उसको बना करके अपना क्विक रिवीजन कर सकते हैं, क्योंकि अब जो है समय भी नहीं है, लास्ट मोमेंट का है। तो लास्ट मोमेंट में अगर आप लोग पूरा क्लासेस को भी सिर्फ अटेंड कर लेते हैं एटलीस्ट, तो आप जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपका CBT 2 के सिलेक्शंस में, क्योंकि जो Information Technology है इससे जो है टोटल 96 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो बहुत वेटेज ज़्यादा है, तो हम लोगों को डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए एक नज़र देखते हैं हम लोग कौन-कौन से टॉपिक्स को हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो ये सभी टॉपिक्स हैं हम लोगों का कंप्यूटर से रिलेटेड पहले, जिसमें कि सिलेबस में आपको क्लियरली मेंशन किया हुआ है ये सभी चीज़ों को पढ़ना है। साथ ही साथ इतना खोल करके तो सिलेबस का जो ऑफिशियल सिलेबस है DFCCIL का इतना अच्छा से तो नहीं क्लियर किया हुआ है पॉइंट वाइज, तो मैंने पॉइंट वाइज यहाँ पर लिखा है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आधार पर मैंने इस तरह से पूरा डेटा को समझा कि ये ये टॉपिक्स को सबसे पहले कंप्लीट करना है। तो ये 10 टॉपिक है, इस 10 टॉपिक को हम लोग बहुत ही सिस्टमेटिक वे में पढ़ने वाले हैं। पहले वीडियो लेक्चर्स देखेंगे, इसके बाद पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, इसके बाद सभी चीज़ें। तो क्या है हायरार्की, क्या है क्रम, कैसे कैसे वीडियो लेक्चर्स अपलोड होंगे हमारे ऐप पर। तो सबसे पहला जो है कंप्यूटर और हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। कंप्यूटर और हिस्ट्री से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और history of the computer language basis भी क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में देखने को मिला है, तो यहाँ से भी हम लोग चीज़ों को बढ़िया से देखेंगे। इसके बाद हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, कहने में तो बहुत आसान लग रहा है हार्डवेयर, है ना, लेकिन हार्डवेयर एक डिटेल चैप्टर है, हम लोग जब पढ़ते हैं तब समझ आता है कि अच्छा इतना चीज़ें पढ़ना होता है। तो hardware, software, data communications, internet पढ़ेंगे, कंप्यूटर सिक्योरिटी एंड वायरसेस के बारे में पढ़ेंगे, कितने प्रकार के वायरसेस होते हैं, एमएस वर्ड पढ़ेंगे, एमएस विंडोज पढ़ेंगे। कंप्यूटर टर्म्स में बहुत सारे एब्रीविएशंस, शॉर्टकट यूज होते हैं, ग्लोसरी हम लोग पढ़ेंगे। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों एमसीक्यू क्वेश्चन यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है आप लोगों को मिलेगा ताकि आप अच्छे से प्रिपरेशंस कर सकें। साथ ही साथ एमसीक्यू क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेशंस भी, भी मैं लाऊंगा, जिसमें कि मैं ऑनलाइन लाइव क्लासेस में एमसीक्यू का प्रैक्टिस भी करवाने वाला हूं। तो इसके बाद टेंथ जो पॉइंट है वो है computer aptitude and short notes मिलेंगे, जिसको मैंने नाम रखा है कैप्सूल, यानी कि ये आपको एग्जामिनेशंस के मतलब कह सकते हैं एग्जामिनेशंस डेट जैसे ही रिलीज हो जाता है सीबीटी टू का, वैसे ही आपको क-, ये आपको कैप्सूल मिल जाएंगे। ये कैप्सूल आपको सिर्फ रिवीजन करना है, मोर देन सफिशियंट रहेगा आपके एग्जामिनेशंस के लिए। सीबीटी टू एग्जामिनेशंस का टेक्निकल सेक्शन यानी Information Technology का सेक्शंस के लिए आप निश्चिंत रहेंगे। 96 क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं, एकदम अच्छा स्कोर कर पाएंगे आप ये कैप्सूल को पढ़ लेने के बाद, और पूरा अगर वीडियो लेक्चर्स आप देख लेते हैं तो। तो ये सभी चीज़ें हम लोग इस क्रम में पढ़ने वाले हैं। इसके बाद और भी एक आध टॉपिक है जो कि आपका ऑफिशियल DFCCIL का सिलेबस जो है, जो कि मैंने पिछले, अ, वीडियो में डिस्कस किया था, वहां से भी कुछ कुछ टॉपिक्स उठाया जाएगा और वो सभी टॉपिक को कंप्लीट कराया जाएगा। तो ये है टोटल हम लोगों का Information Technology का सिलेबस। उम्मीद करते हैं यहाँ तक चीज़ें आप सभी लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अब मेरे प्यारे बच्चों एक कोई भी टॉपिक लेते हैं और उसको पढ़ते हैं। तो आज चूंकि ये डेमो लेक्चर है, इस वजह से कोई एक जो बोरिंग टॉपिक नहीं है उसको लेते हैं। इन जनरल जो कंप्यूटर का हिस्ट्री है इसमें स्टूडेंट लोग पढ़ने में इन जनरल कभी-कभी बोरिंग फील करने लगता है, बट यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं सेकेंड चैप्टर हार्डवेयर, क्योंकि हार्डवेयर लगता है हार्डवेयर में क्या पढ़ना है, सिंपल में जो है बेसिकली कंप्यूटर के केस को बोलेंगे, कीबोर्ड बोलेंगे, माउस बोलेंगे, मॉनिटर बोलेंगे, उसी को बोल देंगे हार्डवेयर। लेकिन चलिए डिटेल में हम लोग कंप्यूटर बेसिकली हार्डवेयर होता क्या है इसके बारे में समझते हैं। तो चलिए प्यारे बच्चों, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग समझते हैं ये जो कंप्यूटर है हमारा, ये कंप्यूटर दो चीज़ों से मिलकर के बना हुआ है। दो चीज़ों में किस किस चीज़ों से, पहला जो होता है वो होता है हम लोगों का हार्डवेयर, तो हार्डवेयर से मिलकर के ही बना हुआ है, है ना। और दूसरा क्या है, कंप्यूटर जो होता है वो सॉफ्टवेयर से मिलकर के बना हुआ होता है, राइट। जैसे कि मैं अभी जो लिख रहा हूँ जिस बोर्ड पे, ये क्या है, एक सॉफ्टवेयर है जिस पर मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। और जिस चीज़ पर लिख रहा हूँ ये एक टैबलेट है, ठीक है। तो टैबलेट क्या है, ये हार्डवेयर है, एक तरह से कह सकते हैं हार्डवेयर का कैटेगरी में है। तो इसको हम लोग, चूंकि ये कंप्यूटर का हार्डवेयर है तो इसको हम लोग बोलते हैं कंप्यूटर हार्डवेयर। और ये जो है हम लोग का DFCCIL का ऑफिशियल जो सिलेबस है उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कंप्यूटर हार्डवेयर के बारे में अच्छा से पढ़ना है, राइट, हार्डवेयर के बारे में। अच्छा, और एक चीज़ है नेटवर्किंग के बारे में भी पढ़ना है। यहाँ पर नेटवर्किंग के बारे में डेटा कम्युनिकेशंस जो दिया गया है, तो यहाँ पर आप ध्यान से देख लीजिए, पूरा कंप्लीट आपको सभी चीज़ें पढ़ाया जाएगा, कितने टाइप का नेटवर्किंग होता है, कितने टाइप की चीज़ें होता है, वहाँ पर तो डिटेल में पढ़ेंगे। अप्रॉक्सीमेटली आपका 120 आवर्स का क्लासेस होने वाला है टोटल। तो जल्द से जल्द अगर बैच में ज्वाइन होना चाहते हैं तो हो जाइए, क्योंकि ज़्यादा लेट करेंगे अगर आप लोग बैच में ज्वाइन होने में तो आप ही को वीडियो लेक्चर्स देखने में क्या होगा, बहुत ज़्यादा परेशानी, अफरा तफरी मचेगा आप ही के लिए, और कंप्लीट सिलेबस भी आप नहीं पढ़ पाएंगे, जिससे कि आप मैक्सिमम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने से वंचित रह सकते हैं रियल एग्जामिनेशंस में। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जितना जल्दी हो सके बैच में इनरोलमेंट लीजिए, अपना प्रिपरेशन शुरू करिए। और अच्छा इंटरेस्टिंग पेपर है Information Technology, इसमें बहुत ज़्यादा मैथमेटिक्स चीज़ें हैं नहीं, सिर्फ वीडियोज़ को अगर आप देख करके सुनते भी हैं बैठ करके वीडियोज़ को, तो वो मोर देन सफिशियंट रहेगा। ध्यान अगर एकाग्र करके सिर्फ वीडियोज़ को सुनते भी चलेंगे तो वो भी आपके एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए सफिशियंट रहेगा। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि ये जो है हम लोगों का कंप्यूटर हार्डवेयर है, ये होता क्या है। बेसिकली ये कंप्यूटर का क्या है, फिजिकल कंपोनेंट है, ग्रुप्ड किया जाता है together to form a complete computer system. जैसे कि एग्जांपल में वही जैसे कि मैंने बताया था कि PC case, motherboard, RAM, ROM, hard disk, monitor, keyboard, mouse, ये सभी क्या है, सारा ये सभी हम लोगों का क्या है, हार्ड कंप्यूटर हार्डवेयर है, कंप्यूटर हार्डवेयर है। इसी तरह से अगर मैं बात करूं सिस्टम यूनिट के बारे में, तो सिस्टम यूनिट क्या होता है, सिस्टम यूनिट के अंदर क्या होता है कि जिसके अंदर सिस्टम यूनिट के अंदर जो होता है वो आता है मदरबोर्ड आता है, ठीक है, जिसके मदरबोर्ड के ऊपर क्या होता है, माइक्रो प्रोसेसर लगा हुआ होता है, चिप, माइक्रो प्रोसेसर चिप लगा हुआ होता है, सीपीयू लगा हुआ होता है, है कि नहीं, मेमोरी चिप्स लगा हुआ होता है, एंड एक्सपेंशन स्लॉट लगा हुआ होता है, ठीक है, ये सभी चीज़ें लगा हुआ होता है। और electronic circuitry is printed on the board, electric circuitry जो होता है आप देखते होंगे बोर्ड वगैरह सब पे क्या होता है, इलेक्ट्रिक सर्किटरी प्रिंटेड रहता है। कोई भी बोर्ड है, जैसे कि मान लीजिए कि ये एक बोर्ड है, इस पे क्या होता है कि स्विच का एक, एक ऐसे करके प्रिंटेड किया हुआ रहता है, जिसको हम लोग पीसीबी, पीसीबी बोलते हैं, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, ठीक है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, इस तरह से। तो ये चीज़ें होता है यहाँ पर। तो अलग-अलग पार्ट होता है हमारा सिस्टम यूनिट में, मदरबोर्ड पे, ठीक है। कौन-कौन सा चीज़ें होता है, माइक्रो प्रोसेसर होता है, है ना, चिप होता है, माइक्रो प्रोसेसर चिप होता है, सीपीयू होता है, है ना। इसके बाद, अ, सिस्टम क्लॉक होता है, होता है, बसेस होता है, पोर्ट्स होता है, ये सभी चीज़ें। अब, अ, हार्डवेयर को जो है ना डिवाइड किया गया है थ्री पार्ट्स में। कितने पार्ट्स में? हार्डवेयर को डिवाइड किया गया है थ्री पार्ट्स में। तो इस पे एक नज़र डालते हैं। तो हम लोगों का जो हार्डवेयर होता है मेरे प्यारे बच्चों, हार्डवेयर ये तीन टाइप का होता है। तो ये कौन-कौन सा टाइप है? पहला जो टाइप है उसको हम लोग नाम दिए हुए हैं, हार्डवेयर का पहला टाइप को बोलते हैं हम लोग मेमोरी। क्या बोलते हैं? मेमोरी। मेमोरी भी एक तरह का क्या है? हार्डवेयर है। और दूसरा जो टाइप है उसको कहते हैं हम लोग पेरीफेरल। क्या होता है पेरीफेरल? इसको भी मैं समझाऊंगा। पेरी, पेरीफेरल, ठीक है। और यहाँ पर जो पहला होता है उसको हम लोग कहते हैं सीपीयू। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है जल्दी से कमेंट करेंगे। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? इसको कहते हैं हम लोग सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। क्या कहते हैं? Central processing, processing unit, central processing unit कहते हैं इसको। मेमोरी तो जानते ही हैं। पेरिफेरल्स मतलब होता है वैसा डिवाइस जिसमें कि इनपुट आउटपुट दोनों चीजें हो सके, इनपुट आउटपुट दोनों चीजें हो सके, राइट। यहाँ तक चीजें क्लियर है, है ना। तो ये सभी चीजें हैं पेरिफेरल डिवाइसेस जिसको कहते हैं। तो पेरिफेरल डिवाइसेस के अंदर हार्डवेयर आता है, जैसे इनपुट आउटपुट दोनों हो सके, जैसे कि कीबोर्ड हो गया या मॉनिटर हो गया। मॉनिटर जो है पेरिफेरल डिवाइसेस के अंदर आता है कि हम लोग मॉनिटर के अंदर में इनपुट डालते हैं कीबोर्ड के थ्रू और वो आउटपुट दिखा देता है स्क्रीन पे, है कि नहीं है। तो इस तरह से, राइट, यहाँ तक समझ में आ गया है। डिटेल में चर्चा करेंगे कितने टाइप का होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट क्या होता है, इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन कैसे होता है, एक्यूमुलेटर रजिस्टर क्या होता है, मेमोरी, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर क्या होता है, प्रोग्राम काउंटर क्या होता है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर क्या होता है, सीपीयू क्या होता है, मतलब पूरा डिटेल में हम लोग पढ़ने वाले हैं पेड बैच में। तो ये तो जस्ट आपका एक कह सकते हैं ट्रेलर, ट्रेलर भी नहीं है, मिनी ट्रेलर कह सकते हैं आप लोग है। यहाँ पे टाइप्स ऑफ मेमोरी देखेंगे, main main memory, primary memory, RAM, ROM, ठीक है, इन सभी चीज़ों के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे हम लोग पेड बैच में। तो ये था एक छो-, छोटा सा एक आप लोगों को झलक जो कि हम लोग Demo Class में देख, में डिस्कस किए। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा कि किस तरह से हम लोग पढ़ने वाले हैं पूरा कंप्लीट बैच में। तो लेट नहीं करिए, जल्द से जल्द इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है SK TUTORIAL app का। लिंक के थ्रू आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप लोग गूगल प्ले स्टोर पे जा करके SK TUTORIAL search करके आप लोग हमारे ऐप को डाउनलोड करके पेड बैच में DFCCIL CBT 2 examinations के लिए जो बैच है उसमें आप लोग एडमिशन्स ले सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप ये नंबर जो दिया गया है आपके स्क्रीन के ऊपर जो है, इस नंबर पे कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं। किसी भी तरह का आपको जानकारी चाहिए तो आपको सभी कुछ मेरी टीम बता देगी डिटेल में कैसे क्या है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये सभी चीज़ें समझ में आ गया होगा। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे अब बहुत जल्द ही नेक्स्ट एपिसोड में। लेकिन ऐप पे चूँकि क्लासेस रहते हैं मेरे, चाहे वो जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल वाला हो या फिर Information Technology में हो, तो अलग-अलग ब्रांचेज में मेरा क्लासेस रहते हैं, तो मैं बिजी रहता हूँ। तो ऑफिस यूट्यूब पे क्लासेस को लेकर के थोड़ा सा भी मतलब स्केड्यूल जो होता है वो थोड़ा सा मैनेजेबल नहीं हो पाता है। तो इस चीज़ों को के वजह से तो आप लोग जो है प्रिपरेशंस करना चाहते हैं तो सही ढंग से एक सिस्टमेटिक वे में प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आइए, क्योंकि अब समय नहीं है। ठीक है, यूट्यूब पे आप इंतज़ार करते रहेंगे, अगर Information Technology का पूरा वीडियो कंप्लीट आने वाला है तो इंतज़ार ही करते रहेंगे, और इंतज़ार करने के लिए भी अब समय बहुत ज़्यादा बचा हुआ नहीं है। ठीक है, जितना दिन बचा हुआ है उससे ज़्यादा टॉपिक बचे हुए हैं पढ़ने को, तो एक दिन का एक टॉपिक भी कंप्लीट करेंगे तो पॉसिबल नहीं है। इसीलिए पर डे का दो तीन या चार पाँच टॉपिक करके कंप्लीट करेंगे तो एक एक वीडियो जो होगा वो दो घंटा ढाई घंटा का वीडियोस बनेंगे। ठीक है, एक एक लेक्चर जो होगा दो घंटा ढाई घंटा का होगा। इस वजह से आइए और ज्वाइन करिए, अच्छे से प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए अपना। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।